हाय गाइस, सो जैसे कि आप सभी को पता है कि F Y U G second semester का जो एग्ज़ाम Fees Payment है फॉर फाइनल एग्जामिनेशन वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। आज सुबह से स्टार्ट हुआ है, परसों को स्टार्ट होने वाला था लेकिन uh, कुछ टेक्निकल ग्लिच था ASSAM UNIVERSITY के वेबसाइट पे, जिसके कारण से जो पेमेंट uh, का जो ऑप्शन था वो आज सुबह को हमें देखने को मिला कि वो ऑन हो चुका है, ठीक है। लेकिन अभी आप सभी को पेमेंट करने से पहले कुछ चीज़ें ध्यान में रखना है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर ये सुने बिना या फिर जाने बिना अगर आपने पेमेंट कर लिया तो मुझे पक्का पता है कि 99% चांस है कि आप सब फंस जाओगे। और मेरे पास ऑलरेडी सुबह से 3-4 कॉल आ चुका है, मैसेज भी 2-3 अभी पड़ा हुआ है, मैंने भी देखा है अभी, ठीक है। जो मतलब जो भी मैं प्रॉब्लम बताने वाला हूँ आप सभी को, वो प्रॉब्लम स्टूडेंट ऑलरेडी फेस कर रहे हैं। तो आप भी अगर चाहते हो कि फेस ना करो आप, देन वीडियो को पूरा सुनना, सुनने के बाद वीडियो को प्लीज़ एक बार शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब एक बार कर देना, ठीक है। इसको सुने बिना प्लीज़ आप पेमेंट मत करना, बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है। तो सुनिए, ASSAM UNIVERSITY का जो वेबसाइट है वो बहुत ही अच्छा सा वेबसाइट नहीं है, वो मैं कभी नहीं कहूँगा, ठीक है। वेबसाइट इज़ गुड, बट क्या होता है कि कभी-कभार टेक्निकल ग्लिच बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसके कारण से पेमेंट जो है वो फेल कर लेता है। और पेमेंट करने का भी तरीका रहता है किसी भी जगह पे, आप किसी भी जगह पे ऑनलाइन पेमेंट कर रहे हो तो उसका कुछ तरीका रहता है कि फ़ोन से ना करें आप, ठीक है। मतलब आपने अगर आपके पास अगर लैपटॉप नहीं है, अगर आपके पास डेस्कटॉप नहीं है, देन आप फ़ोन से ना करें, क्योंकि फ़ोन में क्या होता है कि जब आप पेमेंट करते हो देन वो automatically behind the screen refresh हो जाता है, ठीक है। मतलब जब आप पेमेंट करोगे तो पेमेंट करते वक्त ऑब्वियसली वो जे, मतलब जो भी पेमेंट ऑप्शन है वो गूगल पे पे रहेगा या फिर फ़ोन पे पे रहेगा। यानी जब आप पेमेंट करोगे तब आपका जो स्क्रीन है वो आपका गूगल क्रोम या फिर जो भी क्रोम ब्राउज़र है आपका, ब्राउज़र से वो एक बार गूगल पे पे चला जाएगा। और तब क्या होता है कि पीछे का जो वेबसाइट होता है वो एक बार ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो जाता है। और जब, जब रिफ्रेश हो जाता है ऑटोमेटिकली वेबसाइट तो वो पेमेंट ऑटोमेटिकली फेल हो जाता है, क्योंकि पेमेंट बीच पे जाके कहीं एक जगह पे अटक जाता है, ना ही यूनिवर्सिटी के पास जाता है और ना ही आपके बैंक अकाउंट में रहता है। यानी आपके बैंक अकाउंट में से तो पैसा कट जाएगा, लेकिन यूनिवर्सिटी के बैंक अकाउंट में वो पैसा नहीं जाएगा और आपको दिखाएगा कि पेमेंट फेल्ड, और फिर से आपको पेमेंट करना होगा। आज सुबह का एक घटना बता रहा हूँ मैं, एक स्टूडेंट ने मुझे कॉल किया, बोला कि भैया मैंने 3 बार पेमेंट कर लिया है लेकिन अभी तक मेरा पेमेंट फेल दिखा रहा है। मतलब 3 बार उसने फ़ोन से पेमेंट किया है। Four twenty five into three कितना है आप सोच लो। और ये जो पैसा है वो ज़िंदगी में उसको रिटर्न नहीं मिलेगा। इसका रीज़न ये है कि यूनिवर्सिटी ये बताता है कि ये जो पैसा है ये उनके पास भी नहीं गया है, ये आपके बैंक अकाउंट पे भी नहीं है, ये किसी बीच एक जगह पे ये फंस चुका है बैंक, बैंक का एरर से या फिर जो भी प्रॉब्लम है उसके वजह से, ठीक है। तो आपको ये पैसा कभी वापस तो नहीं मिलेगा, तो ऑब्वियसली आपको ये सब ध्यान रखना है। अभी क्या चीज़ करना है आपको मैं बार बार बता रहा हूँ। पहले सबसे बेस्ट सोल्यूशन दे रहा हूँ वो है कि हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर है जो कि आपको नीचे मिल जाएगा, उधर पे मैसेज करके बोलना है कि हमारा Fees Payment करके दो, तो हम डायरेक्टली आपका Fees Payment करके दे देंगे। ये है सबसे बेस्ट सोल्यूशन। हमें पता है कितना मतलब कैसे करना होता है, अगर फेल भी होता है, अगर बाई चांस हमारे तरफ से भी फेल होता है, देन वो यूनिवर्सिटी में कहाँ जाके बात करना होता है, क्या करने से क्या, मतलब ऑब्वियसली जान पहचान है तो वो लोग ये सॉल्व करके दे देंगे, लेकिन आपको वो नहीं देंगे। तो सबसे बेस्ट सोल्यूशन ये है कि आप हमारे पास आ जाओ, आपका जो Fees Payment है वो हम लोग करके दे देंगे, ठीक है। मतलब लगभग twenty thirty rupees fifty rupees highest charge रहता है उसका, तो आप करवा लो। पचास रुपये के लिए आप आपका जो एक बार का पेमेंट है फोर ट्वेंटी फाइव उसको आप फेल मत करवाओ। या फिर दूसरा एक चीज़ कर सकते हो, आपके पास अगर रुपे डेबिट कार्ड है या फिर रुपे क्रेडिट कार्ड है, देन उससे डेबिट कार्ड, डेबिट कार्ड ही चलेगा, क्रेडिट कार्ड नहीं, डेबिट कार्ड चलेगा, तो रुपे डेबिट कार्ड से आप कर लो। लेकिन मुझे पता है कि लगभग, अ, नाइन्टी नाइन परसेंट स्टूडेंट के पास रुपे डेबिट कार्ड नहीं रहेगा, इसके लिए बता, बता रहा हूँ मैं ये आपको कि आप हमारे पास आ जाओ, हम करके दे देंगे, लेकिन खुद ये करने मत जाओ। इसलिए नहीं कि हमारे पास आने से हमें पचास रुपये मिल जाएगा, हमारे जो साइबर कैफे के जो भी भैया लोग हैं वो उनको मिल जाएगा। इससे भी बेहतर मतलब सबसे बड़ा वाला बात है कि आपका पेमेंट हो जाए, ठीक है। आपका जो फोर ट्वेंटी फाइव है वो अगर एक बार चला जाता है तो दूसरे बार वो नहीं जाएगा, दूसरे बार वो नहीं, नहीं जाएगा, मतलब फेल हो जाएगा वो पेमेंट ऑप्शन, ठीक है। तो इसके लिए मैं बता रहा हूँ कि ये प्लीज़ आप गलती मत करना। यूनिवर्सिटी Fees Payment को लेकर मेरे दिए, मेरे तरफ से ये आपके पास रिक्वेस्ट रहेगा कि ये प्रॉब्लम आप मतलब ना करो, आप गलती ना करो, क्योंकि बाद में बहुत ज़्यादा कॉल्स आते हैं और इसका सोल्यूशन मैं नहीं दे पाऊँगा, मुझे भी बुरा लगता है, ठीक है। तो ये सोल्यूशन था, प्लीज़ एक बार शेयर करना सभी के साथ, उनको बोलना कि पेमेंट अगर करना ही है पेमेंट तो दो डिवाइस लेके पेमेंट करें using the RuPay debit card only, नहीं तो रुपे डेबिट कार्ड के अलावा कोई दूसरा पेमेंट ऑप्शन यूज़ करोगे तो उसका फेल होने का चांस बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा रहता है। यूनिवर्सिटी ऑलरेडी रिकमेंड कर चुका है यूनिवर्सिटी ने कि हमारे पास अगर पेमेंट करना है तो आप रुपे डेबिट कार्ड ही यूज़ करना, ठीक है। Thank you for watching the video, please video को लाइक कर देना, साथ ही साथ चैनल को एक बार सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you.